आज देश के कही हिस्सों में सूर्य उपासना का महा पर्व छठ मनाया जा रहा है। छठ पर्व का हिस्सा बनने के लिए लाखों स्रधालूं अपने घाउं, अपने घर, अपने परिवार के बीच पहुंचे हैं। मेरी प्रार्फना है कि छठ मैया सब की समरुद्धी, सब के कल्यान का आश्रवाद दें। साथियों सूर्य उपासना की प्रंपरा इस बात का प्रमान है कि हमारी संस्कृती, हमारी आस्था का प्रकृती से कितना घहरा जुडाव है। इस पूजा के जरिये हमारे जीवन में सूर्य के प्रकास का महत्व समझाया गया है। साथ ही ये संदेश भी दिया गया है कि उतार चड़ाव जीवन का अभिन हिस्सा है। इसलिए हमें हर परिस्थिती में एक समान भाव रखना चाहिए। छट मेया की पूजा में भाती-भाती के फलों और ठेकुआ का प्रसाद चड़ाया जाता है। इसका वरत भी किसी कठीन साधना से कम नहीं होता। छट पूजा की एक और खास बात होती है कि इसमें पूजा के लिए जिन वस्तों का इस्तिमाल होता है उसे समाज के विभिन लोग मिल कर तयार करते हैं। इसमें बांस की बनी टोकरी या सुपली का उप्योग होता है, मिट्टी के दियों का अपना महत्व होता है। इसके जरिये चने की पैदावार करने वाले किसान और बतासे बनाने वाले छोटे उद्यमियों का समाज में महत्व स्थापित किया गया है। इनके सहियों की बिना छट की पूजा संपनी नहीं हो सकती है। छट का पर्व हमारे जीवन में स्वच्चता के महत्वपर भी जोड़ देता है। इस पर्व के आने पर सामुदाइक स्तर पर सडक, नदी, घाट, पानी के विभिन स्रोत सब की सभाय की जाती है। करत का यहीं बिना अट हमारे यहीं की महत्मा है